one piece के अंदर आज तक की सबसे ज़्यादा सैड बैक स्टोरी फाइनली खत्म हो चुकी है। one piece के अंदर लास्ट कुछ चैप्टर से बस हमको कोमा की बैक स्टोरी दिखाई जा रही थी, जो कि एक टाइम पे ऐसा लग रहा था कि ओडा सेंसे इस वाली बैक स्टोरी को कुछ ज़्यादा ही लंबा खींच रहे हैं। लेकिन लेटेस्ट चैप्टर के अंदर कुमा की बैक स्टोरी एंड होने के बाद में ऐसा लग रहा है कि ये वाली बैक स्टोरी भाई कुमा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि कुमा एक ऐसा कैरेक्टर बन चुका है जो कि स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक बस सफ़र करे जा रहा था। उसने अपनी पूरी लाइफ के अंदर खुद के लिए कुछ भी नहीं करा, लेकिन भाई उसने lufy और उसके क्रू के लिए काफ़ी कुछ चीज़ें करी है। lufy को पहले बार ही देखने के बाद में कुमा समझ चुका था कि भाई lufy जो है आगे चल के one piece के वर्ल्ड के अंदर काफ़ी ज़्यादा बड़े चेंजेस लाने वाला है। इसलिए उसने अपने लाइफ के इतने बुरे दिन चल रहे होने के बावजूद उसने lufy और उसके क्रू की मदद करी। उसने डॉक्टर vegapunk से बोल के रखा था कि उसके अंदर ऐसा प्रोग्राम करके रखो कि वो lufy और उसके क्रू के आने तक सनी को प्रोटेक्ट कर सके। उसने साबाओडी आर्क के अंदर देखा कि lufy और उसका क्रू न्यू वर्ल्ड के अंदर जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा वीक है, इसलिए उसने सारे के सारे क्रू मेंबर्स को अलग अलग आइलैंड के ऊपर टेलीपोर्ट कर दिया, जहाँ पर वो लोग टाइम स्किप के पहले ट्रेनिंग कर सके और बाद में न्यू वर्ल्ड के अंदर जाने के लिए एकदम रेडी हो जाए। डॉक्टर vegapunk कुमा के अंदर इमोशन साथ साथ उसके ब्रेन के कुछ पार्ट्स को रखना चाहता था, लेकिन वहाँ पर सैटर्न ने डॉक्टर vegapunk को साफ़ साफ़ मना कर दिया था। उसने बोला था कि वो कुमा के अंदर एक बॉम्ब फिट कर दे, साथ साथ उसके सारे के सारे इमोशंस को रिमूव कर दे, जहाँ पर डॉक्टर vegapunk ने सैटर्न को बोला था कि वो कुमा के अंदर एक स्विच फिट कर सकता है जिससे उसकी पर्सनैलिटी चेंज हो सके, जहाँ पर वो एक बार स्विच दबाने से पूरा का पूरा नॉर्मल रहेगा और दूसरा स्विच दबाने के बाद में वो पूरा का पूरा साइबॉर्ग बन जाएगा और सारे के सारे ऑर्डर्स को फॉलो करेगा। लेकिन वहाँ पर सैटर्न ने vegapunk को साफ़ साफ़ मना कर दिया। उसने बोला कि अगर तूने कुछ हेरा फेरी करी तो मैं भी साइंटिस्ट हूँ, मेरे को पूरा का पूरा पता चल जाएगा। तो वहाँ पर ना चाहते हुए भी vegapunk को कुमा की सारी की सारी मेमोरीज और उसके इमोशंस को हटाना पड़ा। लेकिन vegapunk ने कुमा की लास्ट दो विशेष को पूरा करा, जहाँ पर पहली उसकी विश थी उसकी सारी की सारी मेमोरीज बोनी देख पाए और दूसरी उसकी विश थी कि वो स्ट्रॉ हैट्स की शिप को प्रोटेक्ट कर पाए, जहाँ पर उसने लास्ट टाइम तक स्ट्रॉ हैट्स की शिप को प्रोटेक्ट करा, जहाँ पर उस टाइम ना ही कुमा स्ट्रॉ हैट्स का फ्रेंड था, ना ही वो उनको अच्छे से जानता था। फिर भी उसने lufy के अंदर देखा था कि वो एक दिन one piece के वर्ल्ड के अंदर काफी बड़े चेंजेस लाएगा, इसलिए उसने अपने जिंदगी के लास्ट पलों को स्ट्रॉ हैट की शिप को प्रोटेक्ट करने के लिए लगा दिया। वो अपने लाइफ के लास्ट मोमेंट्स के अंदर बोनी को भी मिलने जा सकता था, लेकिन उसने चुना कि वो स्ट्रॉ हैट्स की शिप को प्रोटेक्ट करेगा और वो उनको न्यू वर्ल्ड के अंदर जाने से पहले ट्रेन करने के लिए एक अच्छा खासा इन्वायरमेंट देगा, जहाँ पर उसने सारे के सारे स्ट्रॉ हैट्स को सेपरेट कर दिया था, जिसकी वजह से वो लोग अपना सारा का सारा फोकस अपने ट्रेनिंग को और अपने आप को इंप्रूव करने के लिए लगा सके। साबाओडी के अंदर जब हमने कुमा को देखा था तब हमको लग रहा था कि भाई कुमा जो है वो एक काफी ज्यादा इविल पर्सन है, क्योंकि उसने सारे के सारे स्ट्रॉ हैट्स को अलग अलग कर दिया था। उस टाइम हमको कुमा के बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए हम कुमा को काफी ज्यादा हेट कर रहे थे। लेकिन जब हमको कुमा के पास्ट के बारे में पता चला, उसकी लाइफ की स्ट्रगल के बारे में पता चला, तब हमको पता चला कि ओडा सेंसे ने एक साइड कैरेक्टर को इतनी ज्यादा अच्छी बैक स्टोरी देने के बाद में हम सारे के सारे one piece फैंस को एकदम से रुला के रख दिया। और मानो ना मानो जब one piece के अंदर कुमा की बैक स्टोरी एनिमेट होगी भाई तब बहुत ज्यादा लोग रोने वाले हैं। जितने लोग एस के डेथ के टाइम पे नहीं रोए होंगे उतने लोग भाई कुमा की बैक स्टोरी उसकी स्ट्रगल देखने के बाद में जरूर रो देंगे।